काफ़ी सालों से बांट रही हूँ, इसीलिए बोलते हैं लोग वह tulsi aunty के नाम से। कोई तुलसी माता भी कह के बुलाने लगे हैं आजकल बिहारी जी के मंदिर में। cancer वाले मंगवाते हैं मुझसे श्यामा तुलसी, cancer के लिए दवाइयों में काम आती है बहुत ज़्यादा, तो वो लोग भी मंगवाते हैं मुझसे। और दो पत्ते सुबह तुलसी के रोजाना खाओगे ना तो कभी cancer नहीं होगा।
तुलसी हिंदू धर्म में काफ़ी मान्यता है तुलसी की और काफ़ी धार्मिक आस्था लोगों की है। इसके बावजूद भी तुलसी का जो वृक्ष है, पेड़ है, वो मेडिकल की दृष्टि से भी आदमी के स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी लाभदायक होता है, जो कई बीमारी, कई व्याधियों को दूर करता है। आज हम बात कर रहे हैं, आपको मिलाने जा रहे हैं एक ऐसी बुजुर्ग महिला से जिनको पूरा शहर tulsi aunty के नाम से बुलाता है, क्योंकि वो उनके जो घर में मैं थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा, पूरे घर का जो परिसर है यहाँ पे तुलसी के वृक्ष भारी संख्या में इन्होंने लगा रखे हैं और रोजाना करीब सत्रह वर्षों से अपने यहाँ तुलसी के वृक्ष पौधे उगाती हैं और उनको आम जन में, शहर में, मंदिरों में जाकर लोगों के लिए वितरित करती हैं और ये सलाह देती हैं कि आप अपने घरों में जाकर के भी इन तुलसी के पेड़ों को लगाएं, जिससे कि आपका वातावरण शुद्ध हो। और इसके अलावा ये जो तुलसी की पत्तियां हैं वो कई तरह की व्याधियों में भी काम आती हैं। यहाँ tulsi aunty हैं, उनसे हम थोड़ा बात करना चाहेंगे।
जी।
आंटी, आपका नाम क्या है? ओरिजिनल
मेरा नाम पुष्पा गोयल है।
पुष्पा जी, ये आपको tulsi aunty बुलाया जाता है, आखिर क्यों?
जी। काफ़ी सालों से बांट रही हूँ, इसीलिए बोलते हैं लोग वह tulsi aunty के नाम से। कोई तुलसी माता भी कह के बुलाने लगे हैं आजकल बिहारी जी के मंदिर में।
तो कब, कितने वर्षों से कर रही हैं आप ये पेड़?
सत्रह साल हो गए मेरे को।
क्या काम करती हैं?
मैं इसको पौधे भी वितरित करती हूँ और तुलसी उतारती हूँ सुबह, दो तीन दो ढाई घंटा लगता है मुझे। फिर उसके बाद उसको धोती हूँ, धोने के बाद कपड़े में डाल के फिर सुबह ले जाती हूँ। दूसरे रोज एक रोज का चक्कर पहले से पड़ता है, तो फिर वो सुबह चार साढ़े चार बजे जाती हूँ मंदिर, तो फिर वहाँ वितरण करती हूँ।
तो लोगों को सलाह भी देते हैं कि आप पेड़ लगाएं?
हाँ, फायदे करती है। कई लोग cancer वाले मंगवाते हैं मुझसे श्यामा तुलसी, cancer के लिए दवाइयों में काम आती है बहुत ज़्यादा, तो वो लोग भी मंगवाते हैं मुझसे। और दो पत्ते सुबह तुलसी के रोजाना खाओगे ना तो कभी cancer नहीं होगा।
बिल्कुल, ये हैं tulsi aunty जिनका स्पष्ट तौर पर कहना है कि वो सत्रह वर्षों से तुलसी के पेड़ पौधे लोगों को बांटती हैं और सलाह भी देती हैं कि आप अपने घरों में लगाएं, जिससे कि इनके सेवन से, इनकी पत्तियों के सेवन से cancer जैसी बीमारियां भी दूर हो जाती हैं। और उनका ये जो कारवां है tulsi aunty का, वो सत्रह वर्षों से लगातार जारी है। सुबह उठती हैं, तुलसी के पौधे तैयार करते, उनको उखाड़ती हैं, तैयार करती हैं, धोती हैं, पत्तियां तैयार करती हैं और पत्तियों को मंदिरों में प्रसाद के लिए देती हैं, लोगों में वितरित भी करती हैं और पौधे भी उनको देती हैं। एक अच्छी पहल tulsi aunty की जो वाकई लाजवाब है। कैमरामैन पीयूष दीक्षित के साथ सुरेश फौजदार, Bharatpur, rajasthan Tak.